नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Live News Delhi और आज हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के दिल्ली प्रदेश के झुग्गी झोपड़ी सेल के प्रदेश अध्यक्ष सुशील चौहान साहब और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता आनन्द साहू जी। सर, पहले तो आप दोनों लोगों का Live News Delhi पर स्वागत है।
नमस्कार, नमस्कार।
धन्यवाद।
सर, जैसे कि अभी पिछले कुछ दिनों में पहले भारतीय जनता पार्टी ने दिल्ली में झुग्गी झोपड़ी सम्मान यात्रा एक निकाली थी और उसमें आपके जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने पूरी दिल्ली में प्रवास किया, घूमे फिरे, लोगों की समस्याओं को जाना। आजकल Live News Delhi भी दिल्ली की झुग्गी झोपड़ियों में जा रहा है, ग्राउंड जीरो पर जाकर के बात कर रहा है और लोगों की समस्याओं को सुन रहा है। एक मूलभूत समस्या जो वहाँ पर निकल करके आ रही है कि लोगों को सरकार ने कहा था कि राशन कार्ड नहीं भी होगा तो आधार कार्ड से भी राशन मिल जाएगा, लेकिन झुग्गियों के अंदर ना तो राशन कार्ड बन रहे हैं और जिनके पास नहीं बने हैं उनको जो आधार कार्ड से राशन मिल सकता था उनको भी अब नहीं दिया जा रहा, क्योंकि कोरोना पीरियड है तब भी उनको राशन नहीं मिल रहा है। इस पर आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, सबसे पहले तो जो झुग्गी झोपड़ी के जितने भी हमारे बासिंदे हैं, जो रहने वाले हैं, उनके साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ और आगे भी हो रहा है। पहले उन्होंने कहा था कि हम पेरिस बना देंगे झुग्गियों को, किसी ने कहा था यहाँ दिल्ली में, उसका नाम भी लेना ठीक बात नहीं है, सबको पता है। और झुग्गी के अंदर में जहाँ झुग्गी वहीं मकान, बड़े बड़े डींगे मारे थे, बड़ी बड़े हाई बिल्डिंग बना देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, पानी दे देंगे, बिजली दे देंगे, कम्युनिटी हॉल दे देंगे, स्कूल दे देंगे, सब पता नहीं क्या क्या बोला है। आज बताइए झुग्गी वालों को कुछ मिला इसमें? नहीं मिला। अब राशन जो मिलता था वो भी छीन लिया, और अपना जो केंद्र सरकार का जो राशन मिलता था उसमें भी अपना लेबल लगा के बांट रहा था, वो पकड़ा गया, कई ट्रक के ट्रक माल जब्त हुए उसमें। और यहाँ जो झुग्गी वालों को जो राशन कार्ड बनना चाहिए था वो राशन कार्ड भी देख के देते हैं कि अपना दल का आदमी है, दलदल का है कि नहीं है। जब ये दलदल के दलदल में फंसते जा रहे हैं तो झुग्गी को दलदल से कभी निकाल नहीं सकते। झुग्गी वालों को अन्याय ही करेंगे, उनको दलदल में ढकेलेंगे, और ये दलदल के चक्कर में झुग्गी वाले दलदल में फीस करके उनका जीवन फिर दलदल ही होने वाला है। इसीलिए ये one nation one ration card प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है, उसको क्यों लागू नहीं कर रहे ये लोग? ये जो ठगों का गिरोह है, इनका पर्दाफाश हो चुका है। और झुग्गियों के, बस्तियों के, अनधिकृत कॉलोनियों के सारे लोगों को मैं कह रहा हूँ राशन कार्ड तुरंत दीजिए, नहीं तो मैं अभी अपने जितने भी अपने लोग हैं, चाहे वो झुग्गी झोपड़ी प्रकोष्ठ है, चाहे रेड़ी पटरी प्रकोष्ठ है, चाहे और कोई ऐसे मजदूर लोगों का प्रकोष्ठ है, सबसे कहूँगा कि पार्टी जो है राशन कार्ड आंदोलन करे, और राशन कार्ड आंदोलन करके एकदम सरकार को सामने लाए, उसका पर्दाफाश करे, या तो तुम राशन कार्ड दो और राशन भी दो, और नहीं तो इस्तीफा दो, और नहीं तो हम जब चुनाव आएगा तो हम लोग राशन कार्ड देंगे।
सर, जैसा कि एक दो और मूलभूत समस्याएं वहाँ पर नज़र आती हैं। दिल्ली के अंदर वादा किया गया था कि पानी मुफ्त मिलेगा और बिजली के बिल आधे हो जाएंगे। तो जिस तरीके का पानी है, लोगों ने हमें बताया कि पानी आता है जो वो पी भी नहीं सकते, उसमें इतनी बदबू आती है, और जिस तरीके का जीवन वो जी रहे हैं, वो पानी उनको पचास पचास सौ सौ रुपये का रोज़ाना खरीद कर पीना पड़ रहा है। और साथ ही साथ झुग्गी झोपड़ियों के जो बिजली के बिल आते हैं, किसी का पच्चीस हज़ार का बिल आया हुआ है, किसी का पंद्रह हज़ार का आया हुआ है, किसी का तीस हज़ार का आया हुआ है। इस पर क्या कहेंगे, मुफ्त जो बांटा गया है, मुफ्त कहाँ बचा सर फिर ये?
देखिए, सारे दिल्ली वालों को मालूम है और पूरे देशवासियों को भी मालूम हो गया। आज जितने ये काम करते हैं उससे ज़्यादा ढिंढोरा करते हैं। आप बताइए, ओड एंड इवन का जो चला उसमें होर्डिंग चमकाया किसका? अपना, और जनता का पैसा। और आज जो है स्विच ऑन ऑफ करने में करोड़ों रुपया डाल रहे हैं। मैं ये कहता हूँ, अच्छा काम करो ना। आप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मुद्रा योजना लाया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आपका आ, कई योजना लाया, स्किल डेवलपमेंट लाया, स्वनिधि योजना जो स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर योजना है, स्वनिधि योजना वो लाया, उसके बाद उज्ज्वला योजना लाया, आयुष्मान भारत। आप वो योजनाओं के लिए क्यों काम नहीं करते हैं? जनता का हक मारने के लिए आपको किसने अधिकार दिया? मैं एक बात बताता हूं, प्रधानमंत्री आवास योजना है, दिल्ली वालों को प्रधानमंत्री आवास देना चाहते हो, वो देने नहीं देता है। आपको किसने अधिकार दिया ये? अगर आप नहीं दे सकते हो तो दूसरे को देने से आप रोक क्यों रहे हो? और दूसरा बात, अगर आप राशन कार्ड नहीं दे सकते हो तो दूसरे को देने में रोक क्यों रहे हो? राशन तक आप रोक रहे हो, इलाज भी रोक रहे हो, दवाई भी रोक रहे हो, रोजगार भी रोक रहे हो। जो पैसा मिलना था स्वनिधि योजना से उसके लिए आप कितने होर्डिंग लगाए? आप बताइए, मुद्रा योजना के लिए कितने होर्डिंग लगाए? आप बताइए, स्किल डेवलपमेंट के लिए कितने होर्डिंग लगाए? आप जो है अपने चेहरा चमका के, मफलर डाल के खांसते हुए टीवी रेडियो में आप दिखाए गए, हर होर्डिंग बैनर में चमकते रहे। कोई गरीब का इतना मर गया, इतने दब गए, इतने बेरोजगार होके पलायन कर गए, कभी आपको दुख हुआ? कभी दर्द हुआ? कितने झुग्गियों में लोग पानी के लिए, बिजली के लिए, राशन के लिए मरते रहे, आपको कभी दर्द नहीं हुआ? केवल आपको दर्द ये होता है कि कैसे आप जनता का गाड़ी पैसा को बिजली पानी के नाम पे ठगी करो, और पानी का जब आप कनेक्शन ही नहीं दोगे तो पानी आएगा क्या? आपने ठीक कहा कि जब बदबूदार पानी पी के डायरिया हो जाए तो वो पानी का क्या मतलब है? आज यमुना जी को सफाई करने के लिए कई हजार करोड़ निकल गए, और जमुना जी वैसे के वैसे हैं। अगर जमुना जी को ही अगर सफाई कर दिए होते तो शायद लोगों को ईमानदारी से पानी तो मिल जाता कम से कम। वो भी नहीं किया आपने, महापाप किया, महापाप। और बताता हूँ, आज आप बताइए, जो विधवा हैं, जो आ, कोई बुजुर्ग हैं, उनका पेंशन भी रोक देते हो, सफाई मजदूरों के आप सैलरी रोक देते हो, हेल्थ कर्मचारियों के वेतन रोक देते हो, आप हर तरफ कई ड्राइवर के वेतन रोक देते हो, कभी आप किसी के मतलब राशन पानी रोक देते हो। मतलब आपको अधिकार हो गया, मतलब आप कुछ भी करोगे। You R ए दादा, मतलब आप डॉन हो, दिल्ली का डॉन। ये दिल्ली का डॉन जो है, इसको इसको जनता जो है ना, ऐसा इसको एकदम दफन करेगी कि डॉन कभी पैदा नहीं होगा। मैं यही कहूँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत अच्छी बात कही। चौहान साहब, जिस तरीके से आप, हम देख रहे हैं कि हमारे साथ भी आप ग्राउंड जीरो पे जा रहे हैं और लोगों से मिल भी रहे हैं, जब आप इन समस्या को सुनते हैं और आप एज ए भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, क्या फील होता है आपको भी?
देखिए, हमारे पूजनीय नेताजी साहू जी ने सारी बातें रख दी हैं आपके बीच में। झुग्गी वालों का दर्द, उनकी पीड़ा आपके सामने रखी और उसका समाधान भी बता दिया। तो नेताजी अपनी बात में छोटे शब्दों में पूरा आपको सारांश दे दिया, किसकी गलती है वो भी बता दिया और समाधान कहाँ है मोदी जी के हाथ में। तो नेताजी ने पूरी अपना जो बात में इसका हल दे दिया है। तो उन्होंने बात कही है, उनका हम अनुसरण अनुसरण करेंगे। राशन और दूसरे मुद्दों पर जो इन्होंने हमें गाइडेंस दिया है आंदोलन करने का, उसके लिए हम साहू जी के मार्गदर्शन में एक बड़ा आंदोलन आम आदमी पार्टी के खिलाफ करेंगे, क्योंकि आम आदमी पार्टी की सरकार गरीबों के नाम पे आई थी और गरीबों के लिए काम नहीं कर रही कर रही है। तो इसका रास्ता आंदोलन से ही है और भाजपा के सारे कार्यकर्ता एक बड़ा आंदोलन करेंगे ताकि इस सरकार को उखाड़ के फेंक सके दिल्ली में।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, आप दोनों लोगों का Live News Delhi पर हार्दिक स्वागत है एक बार फिर से। और हम भी उम्मीद करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी गरीब आदमियों की आवाज़ बन करके, क्योंकि चुनाव तो हर पाँच साल में होंगे, कभी कोई आएगा कभी कोई आएगा, और हिंदुस्तान में पिछले सत्तर सालों से जब से हमें आज़ादी मिली है, गरीबी हटाओ का नारा सभी लोग देते आ रहे हैं। लेकिन हम ये उम्मीद करते हैं और देश की जनता ये आपसे और भारतीय जनता पार्टी से अपेक्षा करती है कि आप इस मुद्दे को ज़मीनी स्तर पर लोगों के बीच में लेकर के जाएंगे, ना कि बल्कि लेकर जाएंगे और इसको अंजाम तक पहुंचाएंगे और इस समस्या का समाधान करेंगे। सर, आपका एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। जिसने जनता को धोखा दिया है, जो बीज जैसा बोता है उसको वही फसल मिलता है। आज जिसको धोखा दिया है वो सरदार बना हुआ है, यानी पूरा एक गिरोह का जो है हेड बना हुआ है। और जिस समय मौका आएगा आप देखना कि शायद ये व्यक्ति जो है सलाखों के पीछे भी होगा। जितना बड़ा ये झूठ और फरेब का काम किया है, पाप का काम किया है, तो पाप का घड़ा भर गया। गरीबों का जो आशीर्वाद मिला था वो समाप्त हो गया है। अब ये जितना समय इनको मिल रहा है वो एक तरह से जो कहते हैं ना इंसेंटिव है, इंसेंटिव मिल रहा है, जितना दिन करना है कर लें।
जी जी जी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आप देख रहे थे Live News Delhi. हकीकत को लाख पर्दों में छुपाइए, लेकिन एक ना एक दिन वो निकलकर सामने आई जाती है। दोस्तों देखते रहिए, जुड़े रहिए Live News Delhi.